एम्स से डिस्चार्ज होने के बाद राची पहुँचे आरजेडी अध्यक्ष लालु यादव सुरक्षा के कड़े इंतजाम एम्स का दावा लालु की मर्जी पर ही सोमवार को किया गया था डिस्चार्ज कठुअ गैंग रेप पर जमू कश्मीर के डेपटी सीम का विवादित बयान कहा ये छोटी सी बात ज्यादा टूल ना दे विवाद भड़ता देख सफाई दी राहूल गांदी ने हर गाओं में बिजली पहुँचाने के सरकार के दावे को बताया जुमला सरकार ने दी सफाई करनाटक में आज प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी बीजेपी के प्रचार के लिए करनाटक पहुँचें मैसूर, बेलगावी और उडूपी में जन सभाएं मैसूर में ये डियुरपा को बताया भावी सीम महराश्ट्रो में दूद के नियुनतम मूलिय को लेकर धरने पर बैठे किसान, विरोध में कलेक्टर आफिस के बाहर फ्री में बाटेंगे दूद गाजियाबाद में साहिवाबाद के मदरसे में हुए रेप का आरोपी बालिक है या ना बालिक, आज होगा फैसला आरोपी की औसिफिकेशन रिपोर्ट आई मनेसर जमीन घोटाले के मामले में हर्याना के पूर मुख्यमंत्री भूपेंदर सिंग हुडा को मिली बड़ी रहत, सीबी आई कोट ने जमानत दी जारखन के धनबाद में मुख्यमंत्री मामा ने किया पांच साल की बच्ची के साथ रेप, हत्या पर शव को जंगल में फेका आरोपी गिरफतार अप्रेल माई के महिने में ही लोगों का गर्मी से बुरा हाल राजस्थान सहित देश के कई हिस्वों में पारा 47 डिग्री के पार और विशो मजदूर दिवसाज गूगल ने डूडल बना कर सेलिबरेट किया